नमस्कार जहिन दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर तो आज हम बात करेंगे डियलेड एक्जाम 2022 लेटेश्ट अपडेट के बारे में तो इस वीडियो में डिसकस करेंगे 10 जुलाई 2022 आज सुबह से लेके रात तक की बड़ी अपडेट के बारे म जहां पर दोस्तों आप डियलेड का प्रतम समिश्टा 2-3-4 समिश्टा का रिजल्ट सबसे पहले डाउनलोड कर पाएंगे अब देखे आपके मन में एक सवाल हो का बीएट का इंटरेंस एक्जाम हो चुका है उसका भी अब रिजल्ट आयेगा जल्द ही उसके लिए दोस् की सिचकों का मागा वेतन बंद रखेंगे स्कूल उसके बाद दोस्तों बात करेंगे स्कूल में घुशकर ब्यक्ति ने प्रधाना ध्यापक और अध्यापक से की है मार्क पीट पूरी अपडेट को देखेंगे अधिकारियों से कल समवात करेंगे बेसिक सिच्छा मंतरी य यूआ मंच के प्रती निदियों ने सियम को ट्विट कर मांग किये कि महा विद्याले एवं मादमिक विद्याले में रिक्त पड़े पदों को भी सिच्छक भरतियों के मौजूदा विध्यापन में सामिल किया जाएं। TGT के तकरीबन 4,000 पदों पर भरती के लिए विध्यापन निकाला। सोचे जब पद इतने ज्यादा खाली है तो दोस्तों वैकेंसी इतने कम पदों पर क्यों आ रही है। मतलब कहा यह गया कि TGT PGT के लगबक 27,000 पद खाली हैं। लेकिन वैकेंसी आई है तकरीबन 15,000 पदों के लिए तो यहाँ पर एक बात और बता दे जो हमारी प्राइमरी सिच्छक बढ़ती आएगी तो सरकार ने खुद कहा था 15,112 पद खाली हैं। सुप्रीम कोट में हल अपनामा था जब मामला सिच्छा मित्र और DL8 B8 शात्रों का चल रहा था कटाप को लेकर। ठीक है जो फाइनल पासिंग मार्क था दोस्तों समय 60% किया जाए या ना किया जाए इसलिए मामला सुप्रीम कोट में गया था। लेकिन दोस्तों आप सरकार ने का था कि हम सिच्छा मित्रों को एक और मौका देने के लिए तयार हैं ठीक हैं तब बताया गया था कि 51,000 से ज्यादा पद खाली हैं चुनाओ के समय सरकार ने दोस्त यह का था कि हम तक्रीवन 17,000 पदों पर वैकेंसी निकालेंगे नई भड़ती के लिए लेकिन दोस्तों अभी तक कोई वैकेंसी नहीं आ पाई तो बच्चे लगातार परिशान हैं अब देखे दोस्त एक और पेटे दिल्ली से B8 BSTC विवात पर सुप्रीम कोट से बड़ी खबर हैं आज 10 जुलाई 2022 की एडवांस लिस्ट में केस लिस्टेड हो गया है B8 BSTC विवात की फाइनल सुनवाई सुप्रीम कोट में 19 जुलाई 2022 को होगी 19 जुलाई 2022 को होगा अंतिम फैसला दोस्तों इस सम कुमिट प्रेक्टिकल फार डियलेट 2021 बैच 18 15 13 और आपको बता दे 2019 बैच 17 बैच के लिए वेबसाइट अलग है इसलिए यहां पर उसका नाम नहीं है ठीक है तो यहां पर दोस्तों जो हमारी अंतिम तारीक ती 6 जुलाई 2022 वह तारीक निकल चुकी है तो अब हमारा रिज ठीक है क्योंकि अब वैकेंसी जल्द ही आ सकती है और आपको बता दे लगातार बच्चे टूइट कर रहे हैं अपनी बात सामने रख रहे हैं अब देखे होता क्या है कि महाधरने की तैयारी जी यहां दोस्तों आने वाले समय में हो सकता है कि नए सी चक भरती के लिए फिर पहुचाएंगे क्योंकि अभी आपको पता है कि जन्वरी में पेपर वहा था यूपी टेट का ठीक है तो लगातार बार बार पेपर तो हो नहीं सकता और सीधी सी बात यहां पर यह न कि यूपी टेट को हमारा पेपर है वो साल बर में एक बार होता है सूपर टेट का 2020 का साल भी बेकार चला गया 2022 अभी चल रहा है ठीक है तो इतना समय बीच चुका है वेकेंसी नहीं आ रही है तो एक वेकेंसी आएगी तो एक अच्छे कासे पदों पर आनी चाहिए और यह दोस्तों मान के चलिए तकरीबन हर साल कुछ नहीं तो दस से लेके 15,000 तक टीचर हो सकता है रिटायर हो रहा हूं अगर आप सुची 2019 में 10,000 टीचर रिटायर होएं 20 में 21 में 22 में होंगे तो 40,000 तो यहां पर सीधे तोर पर खाली हो जाएंगे तो वेकेंसी क्यों इतने कम पदों पर निकाली जारी क्यों छात्रों के साथ नहीं साफी हो रहा है देखिए ज जल्द जल्द वेकेंसी आए कोई नया नियम कानून ना बने बिना नियम कानून बने ही वेकेंसी आजाएगी तो बैतर रहेगा नहीं तो कुछ नया नियम बन जाएगा तो फिर दिक्कत होगी चात्रों के लिए सबसे जादा परिसान होते फेल चातर देखे जिन बच्चों की बैक एक या दो विसे में बची है डियलेट कम्प्लीट है लेकिन एक दो विसे के चक्कर में वो बच्चे नहीं भरती का फॉर्म नहीं डाल पाते तो इंतजार में बच्चे रहते की कैसे जल्द जल्द अपना भईया बैक क्लियर करें उसके बाद दोसे इस अपडेट को जरा देखिए अधिकारियों से कल समवात करेंगे बेसिक सिच्चा मंतरी जी लखनों से अपडेट है प्रदेश के बेसिक सिच्चा विबाग के अधिकारियों से बेसिक सिच्चा मंतरी संदीप सिंग का समवात सोंबार 11 जुलाई को होगा इसके लिए सभी जिला बेसिक सिच्चा अधिकारियों के अलावा मंदली बेसिक सिच्छा निदेश को वह आन्य अधिकारियों को भी बुलाया गया है ये समवात कारकरम इंदरा कांधी प्रदिश्थान के मरकरी हॉल में होगा इस मौके पर प्रदेश में चल रहे बेसिक सिच्छा परिसत से जुड़े विबिन योजनाव पर चर्चा की जाएगी तो दोसी ये बड़ी-बड़ी खबरे थी लेकिन वेकेंसी की बात यहाँ पर नहीं लिखी है कि क्या जल्द ही नई सिचक भरती का विग्यापन आएगा अब देखी जिन बच्चों की बैक लगी है वो बच्चे बहुत परिसान है इस अपडेट को जरा देखी स्कूल में गुसकर बेक्तिने परधाना ध्यापक और अध्यापक से की मारपीट तो दो सी अपडेट निकल कराई तरेया सुजान थाना छेतर के उच्चे परात्मिक सिस्वा दीगर में सनिवार दोपार स्कूल में गुसकर एक बेक्तिने परधाना ध्यापक स्याम बिहारी दुबे और अध्यापक में सिंग से मारपीट कर दी गटना से सिच्चक और छात्र छात्र है परिसान हो गएं सूचना पाकर पुलिस पहुची ठीक है पुलिस मामले की जाच कर रही है गटना की सूचना पाकर प्रात्मिक सिच्चक संग सेव रही के कारवाहक अध्यज धर्वेन सिंग उपादेश संजय सिंग के नेतत्र काफी संक्या में सिच्छक थाने पहुझ गए पीडित अध्यापकों ने तहरीर देकर कारवाई की मांग की थाना के उपने रिचक हरी केस्वर सिंग ने कहा जाच करके कारवाई की जाएगी मतलब भई या पुलिस के पास आप जाएंगे तो यह हमेसा जाच का ही हवाला देते हैं और आपको दोस्तों बता दे हमारे घर में खुद चोरी हुई थी आपको पता है न क्या वह दोस्तों का अभी तक कोई नतीजा नहीं निकला अगली अपडेट आपके सामने रख रहे हैं आठ हजार राजकी सिचकों का मांगा वेतन बन रहें खेंगे स्कूल तो हर जगे से दोस्तों अलग-अलग अपडेट यहां पर देखने को मिल रही है बाकी कुछ और अपडेट हैंगे तो अपडेट हम आप तक पहुचाएंगे DL8, B8 हर एक अपडेट हम आप तक लगातार पहुचाते रहते हैं कोई भी कबर आपको इस यूटूब चैनल से छूटे की नहीं ठीक है बस आप लोग परिच्छा की तैयारी बहतर तरीके से करिए और आपको दोस्ते एक और बात बताना चाहेंगे कि DL8 हमने सेकंड समझते की सारी वीडियो बना रखिए आप लोग नए वीडियो के लिए परिसान मत हुआ करिए क्योंकि देखिए स्लेबस चेंज नहीं हो रहा है जब स्लेबस चेंज होता तब नए वीडियो की जरूरत होती है ठीक है तो हम चाहते दोस्तों जब एक अच्छा कंटेंट आप के लिए एक अच्छा स्कोर कर सकते हैं आपके जुनियर बच्चों ने भी एक अच्छा स्कोर किया तो डेफिनेटली आप कर सकते हैं बस तैयारी अच्छे की अच्छे से कीजे लापरवाई मत करिए मिलते हैं को और वीडियो में और भी अधिक अपडेट के साथ जो भी अपडेट आएगी हार एक अपडेट आप तक पहुचाएंगे तो यूपिटेट के लिए आविदन की प्रक्रियाद जल्द सुरू होगी और उमीद है कि जुलाई लाच्ट या सितंबर अक्टूबर तक इसका नोटिफिकेशन आए समय लगेगा ठीक है मिलते हैं को और वीडियो में तब तक के लिए इस्टे कनेक्टेड है वा नाइट